Ramayana Mahabharata में एक ऐसे पेड़ का जिक्र है जिसको श्री रामचंद्र जी ने भी जिसकी पूजा की और इसी तरह पांडवों ने भी उस पेड़ की पूजा की और वो भारत का पेड़ है और वो यूनाइटेड अरब अमीरात का भी पेड़ है वहाँ का नेशनल ट्री भी है। बेसिकली ये मरुस्थल का पेड़ है, डेजर्ट का ट्री है, जिसको संस्कृत में कहा गया शमी। डोगरी में हम जंड भी कहते हैं उसको। इंग्लिश में उसका नाम है मेस्क्वाइट ट्री। बॉटनी में कहते हैं प्रासोपिस सेनरेरिया। जब राम जी का आक्रमण हुआ श्रीलंका में तो जाने से पहले, श्रीलंका पहुँचने से पहले उन्होंने इसी पेड़ की पूजा की थी और इससे वर मांगा था कि मैं विजय होकर लौटूं। और इसी तरह Mahabharata काल में जब कुरुक्षेत्र में युद्ध हुआ तो कौरव और पांडव के बीच, तो पांडवों ने भी इस पेड़ की पूजा करके ही युद्ध क्षेत्र में कदम रखा था। तो इस पेड़ का इतना महत्व है कि इस पेड़ को आज भी विजयदशमी के दिन पूजा जाता है, इसका पूजन होता है, वार्षिक होती है। और नवग्रह वाटिका में भी हम इसको शनि ग्रह के साथ जोड़ते हैं। और अगर शनिवार के दिन इस पेड़ को लगाया जाए, खास करके घर के बाईं तरफ, तो माना जाता है कि सुख समृद्धि होती है और नेगेटिव एनर्जी का जो नाश होता है। तो ये पेड़ जो है धार्मिक ही नहीं, लेकिन डेजर्टिफिकेशन को रोकने के लिए भी इसका बहुत महत्व है। मतलब ये नाइट्रोजन फिक्सिंग ट्री है, स्पाइनी ट्री है और डेजर्ट जैसे जगह में ये डीप रूटेड और फिर नाइट्रोजन फिक्सर है, तो फर्टिलिटी सॉइल की को भी ये इम्प्रूव करता है। और ये पेड़ जो है राजस्थान में, राजस्थान स्टेट का जो स्टेट ट्री है। और जब पर्यावरण की ये इतना हरास नहीं हुआ था और पर्यावरण का जो आज चेतना है, इस चेतना से बहुत सदियों पहले, अठारहवीं सदी की बात करें, 1730 में जोधपुर के बगल में एक गांव है खेजड़ली गांव, जो इसी पेड़ के नाम से उसका नाम है। और वहाँ के उस वक्त के राजा महाराजा अभय सिंह, वो जो है उनकी ऑर्डर के मुताबिक वहाँ पे किला बन रहा था जोधपुर में और उसके लिए लकड़ी चाहिए थी, तो उस खेजड़ली गांव में लोग लकड़ी काट काटने पहुँचते हैं। और वहाँ के लोग, चूँकि भगवान जम्बू जी का वो गुरु थे उनके, और उन्होंने बोला था पेड़ पौधों की रक्षा करना, प्राणों की बलि then कर भी अगर करनी पड़े तो हमें करनी चाहिए। और वो इतने हठधर्मी थे कि उन्होंने पेड़ पौधों को, खेजड़ली के पेड़ों को काटने से उनको मना किया, लेकिन वो रुके नहीं और वो पेड़ काटते रहे। और एक संघर्ष इतना लंबा चला कि काफ़ी दिन तक लोग जो हैं वो वो काटने आते थे और लोग जो है उसको काटने नहीं देते थे। और उसी बीच में हर दिन एक एक शख्स जो अपनी बलिदान देता चला गया। शुरू में पहला जो बलिदान है वहाँ की महिला Amrito Devi थी और उसके बाद उसकी बेटियां और उसका हस्बैंड और बाकी लोग गांव के, तो 363 लोगों ने बलिदान दे के ये सिद्ध कर दिया कि पेड़ जो हैं उनकी रक्षा अगर प्राण दे के भी चुकानी पड़े तो हमें करनी चाहिए रक्षा। तो इस पेड़ का जो महत्व है, सांस्कृतिक महत्व, Ramayana काल में, Mahabharata काल में, उसके हवाले से इस पेड़ को हमने हर जगह लगाया गया है और लगाना भी चाहिए धार्मिक आस्था रखने वाले लोगों को, खास करके डेजर्ट के आसपास। और इसका बहुत पुराना पेड़ जो है, 400 साल पुराना, यूनाइटेड अरब अमीरात में तो है ही, लेकिन एक वहाँ पे एक रिज़र्व भी इसके पेड़ों का है और वहाँ पे 400 साल पुराना पेड़ भी हमें बहरीन में शायद ये पेड़ जो है लगा हुआ है। तो इस पेड़ को माल मवेशी भी खाते हैं, खासकर बकरी, एज ए फाडर भी ये इस्तेमाल होता है। और यज्ञ हवन में आज भी अगर हम यज्ञ हवन करते हैं तो इसको जंड की लकड़ी कह के या शमी की लकड़ी जो है वो ढूंढी जाती है और उसके बिना हमारा यज्ञ संपूर्ण नहीं होता है। और इसी की जो दूसरी एक और प्रजाति है इससे मिलती जुलती, जिसको हम कहते हैं फॉल्स मेस्क्वाइड, जो नकली शमी है, असली तो नहीं है, दूसरे वाला है जिसको बोलते हैं प्रासोपिस जूलीफ्लोरा। और जो सही शमी है वो है प्रासोपिस साइनरेरिया। तो दोनों में प्रजाति का भेद है, जाति तो एक ही है। तो जम्मू के पंचवक्तर मंदिर में जो शमी लगा हुआ है वो बेसिकली प्रासोपिस जूलीफ्लोरा है, ना कि प्रासोपिस साइनरेरिया। और बागे बाहू में भी एक प्लांट लगा हुआ है जिसको वो जंड और शमी कह के बताते हैं बागे बाहू में, लेकिन वो भी देखा जाए तो एक और बबूल प्रजाति का ही एक पेड़ है जिसको बोलते हैं डाइक्रोस्टैकिस साइनरेरिया। तो वो वाला पेड़ वहाँ पे है, लेकिन एक्चुअल जो असली जो हमारा प्रासोपिस साइनरेरिया शमी है, ये अपने अरनिया के पास एक गांव है दियोली, दियोली गांव में ये सही जो है ट्रू पेड़ जो इसका लगा हुआ है। और जंड के नाम से जांडी गांव भी हमारे पास कठुआ में है। तो ये हरियाणा राजस्थान में जंगल में होता है, लेकिन इसको रोपित किया है, जैसे लोधी गार्डन में हम देखते हैं तो दिल्ली में इस पेड़ को लगाया गया है। तो ऐसे पेड़ों के साथ जुड़ी हुई संस्कृति, ऐसे पेड़ों के साथ जुड़ी हुई हमारी आस्था, ये जो ज्ञान है ये कहीं ना कहीं हमें अपने बच्चों के साथ बांटना चाहिए और बच्चों को भी अपनी समृद्ध संस्कृति का उनको वो परिचय पा सकें। और ये पेड़ पौधे जो हैं कहीं ना कहीं हमारे औषधीय गुण भी रखते हैं। तो जब हम इनके बारे में जानने लगते हैं, एक तो उसका संरक्षण करने में हम पहल करते हैं, कामयाब होते हैं, और दूसरा स्वास्थ्य के हिसाब से और पर्यावरण की संरक्षण के हिसाब से भी ऐसे पेड़ पौधों को जानना, उनको संरक्षण देना या पौधारोपण करना, ये मुझे लगता है बहुत ज़रूरी होता है। शुक्रिया, thank you.